इजराइल फिलिस्तीन युद्ध पर अब साफ हो गया है कि इजराइल अब चारों खाने चित हो रहा है, वो घुटने टेक रहा है और उसे समुद्र में, धरती पर और सुरंग में तीनों जगह मात खानी पड़ रही है। सोचिए, तीस हजार इजरायली सैनिकों की जिंदगी अब खतरे में है और जिस गजा पट्टी को मलबे में तब्दील किया था उसी गलियों में हमास उसे घेर कर मार रहा है। हूथी जो यमन का लड़ाका है वो लाल सागर में दिन दहाड़े उनके जहाज़ों को उड़ा रहा है और हिजबुल्लाह चीनी, रूस और ईरान के हथियार से सीधे सीधे तेल अवीव पर हमला कर रहा है। नमस्कार, मैं shambhu kumar singh और आप देख रहे हैं national dastak. हमास अब लगातार वीडियो जारी कर रहा है। दरअसल इजराइल लगातार झूठ बोल रहा था। इजराइल कह रहा था कि हमारे लगभग एक हजार सैनिक मारे गए हैं, लेकिन अब साफ हो गया है कि जहां इजराइल ने करीब बीस हजार निर्दोष फिलिस्तीनियों को मारा है, तो वहीं हमास ने लगभग दस हजार से ज़्यादा इजरायली सैनिकों को मौत के घाट उतार दिया है। पाँच हजार से ज़्यादा उसके सैनिक घायल हैं और तीस हजार सैनिकों को उसने गजा में घेर रखा है और जिनको रोज सौ पचास के नाम पर मार रहा है। वहीं मरकेबा टैंक उड़ाए जा रहे हैं। और सोचिए, सोशल मीडिया की अहमियत समझिए, अब सारे वीडियो सोशल मीडिया पर जारी किए जा रहे हैं ताकि झूठ बेनकाब हो। वहीं पोप फ्रांसिस ने सीधे सीधे, जो पोप है, जो जो क्रिश्चियन धर्म का सबसे बड़ा धर्म गुरु है, और जो उन्होंने साफ साफ कहा है कि इजराइल एक आतंकी देश है। वहीं दुनिया भर में इजराइल के खिलाफ प्रदर्शन का दौर जारी है, लेकिन सबसे ज़्यादा नुकसान इजराइल को हूती कर रहा है। दरअसल लाल सागर में जितने भी जहाज आ रहे हैं, जिसमें इजराइल के साथ व्यापार हो, तेल की सप्लाई हो, या फिर उसके लिए हथियार जो आ रहे थे, उन सारे पानी के जहाज़ों को हूती के लड़ाके सीधा सीधा हमला कर रहे हैं और उसे विस्फोट से उड़ा रहे हैं, रॉकेट दाग रहे हैं और उसे खत्म कर रहे हैं। अमेरिका ने तो बाकायदा कई देशों को मिलाकर एक सेना बनाने की पहल की है ताकि हूती के लड़ाकों को रोका जा सके, लेकिन यमन के प्रमुख ने साफ साफ कहा है कि हम आतंकी इजराइल के किसी भी आ, आ, युद्ध हमले के से डरते नहीं और हम हमला करेंगे चाहे दुनिया का कोई भी देश आए। अमेरिका ने बहुत बड़ी गलती की और उसे सजा भुगतनी पड़ेगी। वहीं खाड़ी देश में एक भी देश अमेरिका के साथ जाने के लिए तैयार नहीं है, एक भी खाड़ी, सोचिए अमेरिका को खाड़ी देशों के लाल सागर खाड़ी देश में है, वहां कर लड़ना है, लेकिन कोई भी खाड़ी देश उसके साथ इस गठबंधन में नहीं है। इसका मतलब है कि अमेरिका पूरी तरह से अलग थलग पड़ गया है। पहले ही खाड़ी देशों ने कहा था कि या तो तुम अपने अड्डे हमारे यहाँ से समेट लो, अपने सैनिक समेट लो, हम तुम्हारे साथ नहीं आ पाएंगे। और ये साफ हो गया है, ये गंभीर मसला है और इजराइल पूरी तरह से अलग थलग पड़ गया। और सोचिए, पिछले 75 सालों में ऐसा पहली बार हो रहा है कि अपने आप को सो कॉल्ड सुपर पावर कहने वाले इजराइल के लगभग 10,000 सैनिक मारे गए हैं, 5,000 से ज़्यादा घायल हैं, जबकि इतना सुपर पावर, जहाज है, मिसाइल है, टैंक है, सब मिला जुलाकर 20,000 निर्दोष को मारने में भले इजराइल सफल हुआ हो, लेकिन लेबनान के लड़ाके हिजबुल्लाह, हूती और हमास ने अभी भी सैनिकों पर हमले शुरू कर रखे हैं, वो आम इजरायलियों को नहीं मार रहा है और शायद इसी वजह से दुनिया में उसे समर्थन मिल रहा है। मैंने दो दिन पहले भी बताया था कि किस तरह से खुद बेंजामिन नेतन्याहू मान रहा है कि वो इस युद्ध में हार रहा है। मैं फिर कह रहा हूं, 75 साल बाद पहली बार फिलिस्तीन को न्याय मिलता दिख रहा है, क्योंकि दुनिया के एक सौ तिरपन देशों ने यूनाइटेड नेशन में इजराइल के खिलाफ वोटिंग की और कहा कि युद्ध रुकना चाहिए। आज तमाम दुनिया के देश कह रहे हैं कि युद्ध रुकना चाहिए और इस युद्ध का दोषी है तो सिर्फ और सिर्फ इजराइल है। सोचिए मीडिया की ताकत, अगर सोशल मीडिया ना होता तो इजराइल अपने सैनिकों की मौत भी नहीं कबूलता, उसके टैंक उड़ाए जा रहे हैं उसको भी नहीं कबूलता। लेकिन सोशल मीडिया के जरिए लगातार हमास के लड़ाके जो हैं वो वीडियो डाल रहे हैं एक्स पर, यूट्यूब पर, फेसबुक पर, और वो दुनिया भर में सामने आ रहा है कि किस तरह से इजराइल के सैनिकों को घेर कर मारा जा रहा है। गजा पट्टी के बारे में इजरायलियों को ज़्यादा पता नहीं है, उसने अपने तीस हज़ार सैनिक उतार रखे हैं और वो मलबे में तब्दील हो चुका है गजा पट्टी। उन इलाकों में जब ये घुसते हैं तो उस पर एक एक फिलिस्तीनी दस दस बीस बीस इजरायलियों पर भारी पड़ रहे हैं और उनको मौत के मुंह में धकेल रहे हैं। सोचिए, वहीं इस अपने सैनिकों की मौत से इजराइल के लोग अब गुस्से से भर पड़े हैं और वो तेल अवीव में प्रदर्शन कर रहे हैं और खुद बेंजामिन नेतन्याहू के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं। इसका मतलब साफ है कि एक शख्स ने अपनी सत्ता बचाने के लिए राष्ट्रवाद के नाम पर अपने ही देश को युद्ध में धकेल दिया। वहीं लगातार अब फिलिस्तीन किसी भी कीमत पर झुकने को तैयार नहीं है, मानने को तैयार नहीं है। सोचिए, आज फिलिस्तीन इतना मजबूत है कि न तो उसे हथियारों की कमी है, न लड़ाकों की कमी है। लगभग 20 लाख फिलिस्तीनी जो जिनके घर परिवार बच्चे छूट गए हैं वो हमास के हिस्सा बन रहे हैं। हमास टनल के जरिए पूरी तैयारी कर रहा है और घेर घेर कर इजरायली सैनिकों को मार रहा है। आज भी 10 सैनिक मारे गए। इसका मतलब है कि जहां राजनयिक रूप से पूरी दुनिया में इजराइल के खिलाफ लोग खड़े हैं, फिलिस्तीन का समर्थन कर रहे हैं, वहीं अगर आप युद्ध के लिहाज से देखें, सेना के लिहाज से देखें तो 1.5 लाख फौजी हैं सिर्फ इजराइल के पास। आबादी 80 लाख है। हर इजरायली लड़ने नहीं जाएगा, लेकिन हर फिलिस्तीनी लड़ने के लिए तैयार है, क्योंकि अब इजरायलियों को लगता है कि बेंजामिन नेतन्याहू ने अन्याय किया है। पूरी दुनिया को पता चल गया है कि इजराइल ने फिलिस्तीन पर ज़बरदस्ती कब्जा कर रखा था और उसके साथ कोई खड़ा नहीं है।
बाकायदा खाड़ी देशों ने तेलों की सप्लाई बंद कर दी है, तेल नहीं दे रहे हैं दुनिया के तमाम जो, लेकिन जो सबसे खास बात है फिलिस्तीन की जीत में वो है उसके पड़ोसी देश और खाड़ी देशों का कंट्रीब्यूशन। खाड़ी देशों ने जिस तरह का स्टैंड लिया है वो बहुत भयानक है और जो यमन के लड़ाके हैं वो उसके साथ लड़ रहे हैं, हिजबुल्लाह लड़ रहा है, हमास लड़ रहा है, ईरान हथियारों की सप्लाई कर रहा है और डिप्लोमेटिक रूप से दुनिया का कोई भी देश इजराइल की मदद करने के लिए तैयार नहीं है। अमेरिका ने भी अपना हाथ खींच लिया है, वो चोरी छुप के मदद करना चाहता था लेकिन उसके जहाज जलाए जा रहे हैं। रूस उसके खिलाफ है, रूस हथियार दे रहा है फिलिस्तीन को, हमास को, चीन हथियार दे रहा है, ईरान हथियार दे रहा है, खुल्लम खुल्ला तुर्की मदद कर रहा है, खाड़ी देश हथियार की सप्लाई कर रहे हैं। लेकिन उन्होंने साफ साफ लहजे में कहा है कि इजराइल की जो मदद करेगा वो एशिया में कदम नहीं रख सकता है, खाड़ी देश में नहीं आ सकता है। तो यूरोप का कोई भी देश इजराइल की मदद करने के लिए तैयार नहीं है, अमेरिका भी अब मदद करने के लिए तैयार नहीं है क्योंकि इजराइल की गलती साबित हो चुकी है और एक सौ तिरपन देश उसके खिलाफ है। और ये सब क्यों हो रहा था और ये सब क्यों हुआ? आज फिलिस्तीन जीत रहा है तो उसकी वजह है सोशल मीडिया। सोशल मीडिया की वजह से पूरी दुनिया को पता चल गया कि असली गुनहगार कौन है, असली आतंकी कौन है और कौन फिलिस्तीन पर कब्जा करना चाहता था। तो जैसे भारत में सोशल मीडिया ने मनुवाद की पोल खोल दी है, सोचिए तवलीन सिंह किस तरह से बेनकाब हो गई है, झूठ उनका पकड़ा गया है। आरक्षण पर जो उन्होंने लिखा था कि 10 साल के लिए आरक्षण है, ये कहीं नहीं लिखा हुआ है। तो सोचिए ये लोग जब टीवी अखबार में थे, जब सोशल मीडिया नहीं था, तो बहुजन जवाब कैसे देता। उसी तरह से इस इजराइल और फिलिस्तीन युद्ध को देखिए कि अब इजराइल और के खिलाफ फिलिस्तीन के पास सोशल मीडिया है, अल जजीरा जैसे चैनल हैं और पूरी दुनिया को हकीकत पता चल रही है। तो सोशल मीडिया ने दुनिया को बदल दिया है और कम्युनिकेशन की ताकत समझिए, और इसी ताकत ने इजराइल को बेना, बे, बे, बेनकाब कर दिया है और फिलिस्तीन और हमास को बेकसूर साबित किया है, क्योंकि दुनिया ने अपनी आंखों से देखा है कि निर्दोष लोगों का हत्यारा कौन है। तो युद्ध में अपने अंतिम चरण में है, इजराइल अपने हार के कगार पर है, फिलिस्तीन अपने जीत के एकदम मुआने पर खड़ा है, अपने दरवाजे पर खड़ा है। और सोचिए 75 सालों से जो इजराइल अपने आप को सुपर पावर कह रहा था, उसके सितारे गर्दिश में है, उसके सेना मारे जा रहे हैं और खाड़ी देश एकजुट है। और एक बड़ा संकेत है कि अब दुनिया में आप किसी देश को दबा नहीं सकते हैं अगर उसने गलती नहीं की है तो। तो फिलिस्तीन और हमास को लेकर पूरी दुनिया में स्वीकार्यता बढ़ी है और भारत की मीडिया को छोड़कर भारत की मनुवादी मीडिया आज भी इजराइल के साथ खड़ी है, जबकि भारत सरकार फिलिस्तीन के साथ खड़ी है। आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।